जय हिंद एवरीवन। तो यार आप में से बहुत सारे बच्चों ने CHS class 9th और क्लास 11th के एग्जामिनेशन फॉर्म भर दिए होंगे और उसकी तैयारियों में भी लग चुके होंगे। तो इस video में हम CHS class 9th के सिलेबस के बारे में बात करेंगे कि आपका सिलेबस क्या-क्या चीज़ें हैं और उन, उन सिलेबस में भी आपको कौन-कौन से चैप्टर इंपॉर्टेंट है जो कि आपको पढ़ने हैं, जिससे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, ताकि आप कम समय में ज़्यादा आउटपुट निकाल सको। साथ ही साथ आपको कितना टारगेट रखना है कि आपका एग्जाम क्वालिफाई कर जाओ और आपको CHS बॉयज या CHS गर्ल्स स्कूल में एडमिशन मिल जाए, ठीक है। तो ये सारी चीजें हम इस video में डिस्कस करेंगे। तो यार ध्यान रखिएगा कि आपको इस video को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। उसका कारण यह है कि आपको through out the year ninth और टेंथ में हम आपको पूरा सपोर्ट करने वाले हैं। चाहे मैं सीबीएसई बोर्ड्स की बात करूं, चाहे मैं किसी स्टेट बोर्ड की बात करूं, चाहे मैं किसी भी नाइन टेंथ लेवल की कॉम्पिटिशन की बात करूं, या फिर मैं आपके प्री Foundation की बात करूं, तो बहुत सारी चीजों में हम आपकी हेल्प करने वाले हैं। तो यार सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। साथ ही साथ हम ये भी डिस्कस करेंगे यार कि 2019 में कट ऑफ कितना गया था कि जिससे आपको एक टारगेट मार्क्स मिल जाए कि इतना हमें टारगेट करना है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं यार इस video को। video स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस साल जो क्लास 1 और क्लास 6 के लिए फिर से वही आपका एक बॉक्स में सबके नाम डाले जाएंगे, उसके नाम निकाले जाएंगे, तो वो वाला अलग फंडा है, उसको छोड़ दीजिए। क्लास नाइन्थ के लिए आपका और क्लास इलेवंथ के लिए एडमिशन होने वाला है, एंट्रेंस टेस्ट होने वाला है। और बेसिकली मैं बात किसकी करने वाला हूँ इस video में, क्लास नाइन्थ की करने वाला हूँ। इसको आपको अप्लाई कैसे करना है, जो भी बच्चे अभी तक अप्लाई नहीं कर पाए मैं उनको बता देता हूँ कि आपको जाना है वेबसाइट पर W W dot B H U online dot in, ठीक है। इस वेबसाइट पर जाना है और वहां पर आपको सारी की सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी और वहीं पर आप फॉर्म भर दोगे। फॉर्म जो है 25 फरवरी से आ चुका है और इसकी लास्ट डेट जो डेट है वो थर्टीएथ मार्च है, यानी मार्च के आखिरी दिन 30 मार्च तक आपको इस फॉर्म को भरने का मौका है। 31 मार्च से 4 अप्रैल तक इसका फॉर्म करेक्शन होगा। साथ ही साथ ऑनलाइन एडमिट कार्ड जो रिलीज होगा वो 15 अप्रैल 2023 के बाद आपका रिलीज कर दिया जाएगा। अब एग्जाम डेट की अगर मैं बात करूं तो इस video में अगर हम क्लास नाइन्थ की बात कर रहे हैं तो क्लास नाइन्थ वाले बच्चों आपका एग्जाम डेट है वो 26 अप्रैल है, यानी वेडनेसडे को 26 अप्रैल को आपका 8 बजे से लेकर 10 बजे तक 2 घंटे का पेपर होने वाला है। अब मैं आपके एग्जामिनेशन पैटर्न की अगर मैं बात करूं तो आपके 100 नंबर का पेपर आने वाला है, 100 एमसीक्यूज आने वाले हैं, जिसमें आपका 20-20 क्वेश्चन हर एक चीज से आने वाला है। मतलब चाहे मैं इंग्लिश की बात करूं, चाहे मैं हिंदी की बात करूं, चाहे मैं मैथमेटिक्स की बात करूं, चाहे मैं सोशल साइंस की बात करूं, चाहे मैं साइंस की बात करूं, तो हर एक हर एक सब्जेक्ट से आपका 20 नंबर का पेपर आने वाला है। और इसमें सबसे बड़ी बात यह होती है कि इस एग्जामिनेशन में आपके पास निगेटिव मार्किंग नहीं है, कोई भी गलत आंसर क्लिक करने पर आपके नंबर नहीं कटेंगे, यानी आप जो है कि सारे के सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो 100 के 100, ठीक है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। अब इस video में हम डिस्कस करेंगे यार कि आपका सिलेबस क्या होने वाला है। उससे पहले मैं आप सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि एक मैंने Google form दिया है जिसमें मैं जानना चाहता हूं कि हमारे चैनल से कितने बच्चे नाइन्थ की तैयारी करने के लिए इच्छुक हैं, कितने बच्चे इलेवेंथ की तैयारी करने के लिए इच्छुक हैं। फिर आगे आने वाले समय में हम ढेर सारी वीडियोज आपके लिए देने वाले हैं। साथ ही साथ आपको एक हमारा Telegram channel है वो ज्वाइन करना है, at the rate rankers C H S, ठीक है, Rankers CHS आप टेलीग्राम पर सर्च करिएगा, उस पर जितनी भी required PDF, document, class notes, बहुत सारी चीजें हम वहीं पर अपलोड करने वाले हैं। इस सिलेबस का भी पीडीएफ हम कहां पे अपलोड करेंगे, Rankers CHS पर। तो जो भी बच्चे हैं जाकर Rankers CHS के Telegram channel को ज्वाइन कर लेंगे, साथ ही साथ इस Google form को भर देंगे ताकि मुझे पता चल जाए मुझे कितने बच्चों के लिए मेहनत करना है, नाइन्थ और इलेवंथ के क्लासेस चलाने हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस चलाऊंगा, बहुत सारी चीजें हम देने वाले हैं। तो मेक श्योर जाकर टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, साथ ही साथ Google form भर दो। चलिए अब बात कर लेते हैं यार आपके सिलेबस की। तो सिलेबस में आपका जो सब्जेक्ट है कुछ इस प्रकार से है। हिंदी की बात करूं तो हिंदी पूरा ग्रामर ज्यादा आने वाला है, ठीक है। हिंदी में आपको क्या ज्यादा पढ़ना है, ग्रामर पढ़ना है। इसमें जैसे भाषा एवं वर्ण विचार, हिंदी व्याकरण, शब्द विचार, शब्दों की सामान्य शुद्धियां, विपरीतार्थक शब्द, श्रुतिसम भिन्नार्थक शब्द, पर्यायवाची शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, अनेकार्थी शब्द, उपसर्ग एवं प्रत्यय, संधि, समास, मुहावरे तथा लोकोक्तियां, वाक्य विचार, वाक्यों की समान अशुद्धियां, विराम चिन्ह, रस, छंद, अलंकार, प्रमुख रचनाएं एवं रचनाकार। ये पूरा हिंदी का सिलेबस होने वाला, मतलब पूरा पूरा ग्रामर और साथ ही साथ रचनाकार एवं रचनाएं के बारे में भी आपको पढ़ना होता है, मतलब पोएट के नेम, ये सारी चीजें याद करनी होती है। अब मैं बात करूं अगर इंग्लिश की, तो इंग्लिश में भी पूरा का पूरा ग्रामर आने वाला है, जैसे noun, pronoun, adjective, article, verb, adverb, tense, preposition, conjugation, sentence and its type, active and passive voice, direct and indirect speech, figure of speech, syllables, synonyms and antonyms, homo homonyms, homonyms, one word substitution, idioms and proverbs, phrasal verbs और स्पेलिंग आने वाली है। तो ये पूरा का पूरा इंग्लिश में आपको समझ में आ गया कि आपको ग्रामर की चीजें पढ़नी है, ठीक। अब मैं अगर बात करता हूँ मैथमेटिक्स की, तो मैथमेटिक्स में जो आपका सिलेबस होता है वो कंप्लीटली सिक्स सेवन एट का सिलेबस होता है, नंबर सिस्टम से लेकर प्रोबेबिलिटी तक। लेकिन इसमें ज्यादा चीजें क्या पूछी जाती है क्लास नाइन में मैं बता देता हूँ। जैसे नंबर सिस्टम से आपको ज्यादा क्वेश्चन देखने को मिलेगा, एचसीएफ एलसीएम से देखने को मिलेगा, रेशियो एंड प्रोपोर्शन से देखने को मिलेगा, और आपका इससे एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन एंड आइडेंटिटी से मिलेगा, पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन से मिलेगा। एक और चैप्टर डाल लीजिए परसेंटेज, इससे आपको बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इसके बाद आपको स्टैटिस्टिक्स से देखने को मिलेगा, साथ ही साथ एरिया ऑफ प्लेन फिगर, इससे ज्यादा क्वेश्चन देखने को मिलेगा। ये सारे चैप्टर है ये जो मैंने टिक किए हैं, इससे सबसे ज्यादा आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। Number system, HCF LCM, ratio proportion, percentage, pair of linear equation, और ये बेसिक वाले जो होते हैं time and work, speed distance time, comparison of the quantity, इससे भी आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। ज्योमेट्री से थोड़ा बहुत क्वेश्चन आ जाता है, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से भी थोड़ा बहुत क्वेश्चन आ जाता है, सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम से क्वेश्चन नहीं आता है, एरिया ऑफ प्लेन फिगर से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, स्टैटिस्टिक्स से भी क्वेश्चन आ जाता है, मीन मीडियन मोड पर आसान क्वेश्चन, और प्रोबेबिलिटी से भी आसान क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। सिलेबस तो आपको पूरा पढ़ना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है मैंने टिक कर दिए हैं, ठीक है। अब मैं आगे बात करूं सोशल साइंस में, तो सोशल साइंस में आपका हिस्ट्री, ज्योग्राफी और सिविक्स आने वाला है क्लास सिक्स सेवन एट का, ठीक। Development of human civilization, religious movement, ancient Indian dynasties, post Gupta period, Delhi Sultanate, Mughal and Maratha dynasty, advent of Europeans in India, social religious movement, Indian national movements. और ज्योग्राफी कर ज्योग्राफी की अगर मैं बात करूं तो solar system, the earth, sphere of the earth और इंडियन ज्योग्राफी। सिविक्स की अगर मैं बात करूं तो political system and governance, organ of the government, legislature, judiciary, forms of the government and Panchayati Raj, five year plan and NITI Aayog, United Nation Organisation and थोड़ा बहुत जनरल नॉलेज। तो ये है पूरा सोशल साइंस का सिलेबस जिसमें आपको हिस्ट्री, सिविक्स और ज्योग्राफी पढ़नी है क्लास सिक्स सेवन एट से रिलेटेड चीजें। अब मैं बात करता हूं साइंस की, जो जनरल साइंस होने वाला है, इसमें आपका कंप्लीट फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी की तीनों के तीनों सब्जेक्ट आपके आने वाले हैं। चैप्टर्स कुछ इस प्रकार से हैं। फिजिक्स में आपका motion, force and pressure, sound, heat, electric electricity and effect of electric current, light and optical instrument, some natural phenomena, ये आपके फिजिक्स के सात चैप्टर हैं। केमिस्ट्री की मैं बात करूं तो atomic structure, acid base and salt, metal and non metal, carbon and carbon, coal and petroleum, combustion, fuel and flame, ठीक है, ये आपका केमिस्ट्री में हो गया। सिंथेटिक फाइबर एंड प्लास्टिक, ये भी केमिस्ट्री में हो गया। Components of food and production, इसको आप केमिस्ट्री या बायोलॉजी दोनों मान सकते हैं। माइक्रो ऑर्गेनिज्म एंड फूड प्रोडक्शन, इसे बायोलॉजी मान सकते हैं। Living world and cell biology मान सकते हैं। प्लांट एंड एनिमल साइकोलॉजी, ये आपका बायोलॉजी हो गया। Conservation of plant and animal biology हो गया। Reproduction of the plant and animal, ये भी बायोलॉजी हो गया। और पॉल्यूशन आपका बायोलॉजी हो गया। हालांकि आपको देखने को मिल रहा होगा कि टोटल के टोटल सारे के सारे चैप्टर सिक्स सेवन एट से रिलेटेड है, जो कि आपके नाइन्थ एग्जामिनेशन से पूछे जाने वाले हैं। तो पूरा का पूरा सिलेबस का आइडिया आपको लग गया होगा। सिलेबस ये जाकर डाउनलोड कर लो Rankers CHS के Telegram channel से, वहां पर पूरा पूरा सिलेबस मैं अपलोड कर दे रहा हूं, ठीक है। अब लास्ट ईयर का कट ऑफ अगर मैं बताऊं आपको कि कितना मार्क्स आपको टारगेट करना है जिससे आपको सीएचएस बॉयज या सीएचएस गर्ल्स के स्कूल में एडमिशन मिल जाएगा, वो टारगेट है आपका जनरल बच्चों के लिए, जो जो बच्चे जनरल या ओबीसी के कैटेगरी में बिलोंग करते हैं उनका टारगेट होना चाहिए 69, यानी आपको टारगेट करना है 75 मार्क्स, इससे कम नहीं सोचना है। 75 मार्क्स आपको टारगेट रखना है। एससी के बच्चों के लिए 58 होगा तो इनको टारगेट जितना रखना है वो मैं बता देता हूं। एससी के बच्चों को 65 सोच के चलना है, एसटी के बच्चे 53 है तो इनको 60 सोच के चलना है, ठीक है। ये 2019 का कट ऑफ है, इस साल आपका वो बढ़ सकता है कंपटीशन, तो ध्यान रखिएगा कि आपको टारगेट थोड़ा सा बढ़ा करके लेके चलना है। ये 2019 का है। 2019 गर्ल्स की मैं बात करूँ तो जनरल ओबीसी के लिए 69 था, एससी के लिए बात करूँ तो 62 था और एसटी के लिए बात करूँ तो 59 था। ये डिपेंड करता है कितनी सीट अवेलेबल है और कितने बच्चे अप्लाई कर रहे हैं, उसके अकॉर्डिंगली कट ऑफ होता है, कितना बच्चा स्कोर कर पा रहा है। टॉप का बच्चा अगर मान लीजिए कि 80 80 50 बच्चे पा गए तो कट ऑफ 80 चला जाता है, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है कि कितना कट ऑफ जा रहा है और कितना सिस्टम है। तो आई होप आपको इस video में सारी की सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। तो इसी प्रकार से यार चैनल पर आपको सारी चीजें अब मिलने वाली हैं, CHS से related syllabus, strategy, 30 days strategy, कुछ कंटेंट, इंपॉर्टेंट मटेरियल, 2019 से 2018 का सॉल्व पेपर, सब कुछ इसी चैनल पर मिलने वाला है। तो make sure subscribe this channel और आगे आने वाले समय में आपको बहुत सारी चीजें मिलेंगी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, धन्यवाद, जय हिंद।